Hey, welcome back everybody in this video. आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ motivation एंड इमोशन के कुछ मल्टीपल चॉइस टाइप्स क्वेश्चन के बारे में। और ये जो एमसीक्यू हैं ये इम्पोर्टेंट रहेंगे आपके NET, MA entrance, DSSSB, EVGC and MPhil clinical psychology के लिए, and also important for your PGT exam. आपके सब्जेक्ट में जो पीजीटी एग्जाम होता है उसके लिए ये महत्वपूर्ण है। बेसिकली मैं कह सकता हूँ कि जो भी आपके साइकोलॉजी के एग्ज़ाम होते हैं उन एग्ज़ाम्स के लिए ये एमसीक्यू आपको पढ़ने चाहिए, आपको समझने चाहिए। बेसिकली मैं मानता हूँ कि इम्पोर्टेंट तो कुछ नहीं होता है, क्योंकि मैंने देखा कि एग्ज़ाम में कुछ भी आता है, वो कुछ भी पूछते हैं, बेसिकली आपके सब्जेक्ट में जो भी है। सो I think अगर आपके पास टाइम है तो आपको सब पढ़ना चाहिए, इट्स गुड फॉर यू, अपनी अंडरस्टैंडिंग को इन्हेंस करना चाहिए। सो, इस गर्मियों के टाइम पर मैं सोचा हूँ कि आपके साथ कुछ नए वीडियोस अपलोड करूँ जहाँ पर आप कुछ नया सीख पाएँ और आप अपनी टेंडेंसी बनाइए कि पर डे कुछ नया सीखिए। घर पर हैं इस टाइम पे गर्मियों के मौसम में, so learn something each day. So now let's start, हम शुरू करते हैं और आप हमारे साथ जुड़े रहें। So first question is that what is imprinting. Imprinting क्या है? बेसिकली आप चाहें तो पहले खुद को भी आप ट्राई कर सकते हैं आंसर को फाइंड करने के लिए। मेरे बताने से पहले वीडियो को पॉज करके खुद से भी समझिए, बेसिकली आप पहले भी पढ़े होंगे। So what is imprinting? Imprinting क्या है? बेसिकली साइकोलॉजी में कॉन्सेप्ट होता है इम्प्रिंटिंग, जिसमें ये बोला जाता है कि जो न्यू बॉर्न बेबी होते हैं कुछ एनिमल्स के, उनमें ये टेंडेंसी होती है कि जब वो पैदा होते हैं उसके बाद अपने आसपास जो भी वो मूविंग ऑब्जेक्ट देखते हैं उनको वो कॉपी करते हैं। सो, इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है that is option D, the tendency of some baby animals to form an attachment to the first moving object they see और hear during a critical period after birth. Basically वो पैदा होने के बाद जिसको भी देखते हैं सुनते हैं उनसे अटैचमेंट क्रिएट होता है और बेसिकली उनको उनको कॉपी भी करते हैं। तो ये आपका इम्प्रिंटिंग का एक यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है ये डी है। इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा मैंने ऐड किया है, देख लीजिए कि इसके बारे में कोनार्ड लॉरेंज ने स्टडी किया था। बेसिकली इसके पहले और भी लोगों ने स्टडी किया था, बट एनिमल्स को लेके कोनार्ड लॉरेंज ने बहुत अच्छे से स्टडी किया था और ये जूलॉजिस्ट थे। सो, यहाँ पे लिखा भी है कि who mainly studied behavioural pattern in animals which led to his study on imprinting. मतलब इन्होंने एनिमल्स का जो बिहेवियर पैटर्न होता है उसको अच्छे से स्टडी किया था, बाद में इम्प्रिंटिंग का कॉन्सेप्ट दिया। तो यहाँ पर भी लिखा है imprinting is the tendency for the new born of some animals to follow the first moving object they see और हियर। मतलब जब भी कोई न्यू बॉर्न बेबी होता है एनिमल्स का, वो जब पैदा होता है तो अपने आसपास जो भी ऑब्जेक्ट है जो चल फिर रही है या फिर कोई आवाज़ कर रही है उसको वो कॉपी करते हैं, उससे अटैचमेंट क्रिएट करते हैं। तो आप इसे ध्यान रखिएगा।
इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है that is according to the Yerkes Dodson model when facing a very difficult challenge which level of arousal would probably lead to the best outcome. Yerkes Dodson law को लेकर ये क्वेश्चन है, आप चाहें तो खुद से भी वीडियो को पॉज करके देखें और समझें कि आंसर क्या हुआ। इसमें कहा गया है कि जब बहुत ही डिफ़िकल्ट चैलेंज हो उस टाइम पे किस तरह का जो अराउजल है वो बेस्ट आउटकम दे सकता है, ये बताना है। सो, हमें ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे बात की गई है वेरी डिफ़िकल्ट चैलेंज की, है ना, ये इम्पोर्टेंट है। जब वेरी डिफ़िकल्ट यानी कोई बहुत ही चैलेंजिंग काम हो, मतलब वेरी यहाँ पे लिखा भी है वेरी टू मच डिफ़िकल्ट, तो उस टाइम पे जो लेवल होता है वो मॉडरेटली लो लेवल का जो अराउजल होता है वो बेस्ट रिजल्ट देता है। आपको ध्यान रखना है कि जो यर्क डॉडसन का लॉ है उसमें ये बताया गया है कि जब अगर कोई बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट टास्क है तो डिफ़िकल्ट टास्क में हमें लो लेवल का जो अराउजल है वो अच्छा रिजल्ट देता है, और अगर कोई बहुत ही इजी टास्क है तो इजी टास्क में हाई लेवल का अराउजल अच्छा रिजल्ट देता है। ये बात आपको ध्यान रखना है। तो इसमें यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसके बेस पे आपका आप मॉडरेट लो लेवल का जो अराउजल है वो बेस्ट रिजल्ट देगा। कब? जब वेरी डिफ़िकल्ट टास्क होगा, वेरी डिफ़िकल्ट चैलेंज होगा। तो आप इसे ध्यान रखिएगा, इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन बी रहेगा। इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा मैंने लिखा हुआ है कि according to the Yerkes Dodson inverted U graph of arousal. देखिए यहाँ पर सीधा हाईलाइट देखिए, average task require a moderate level of arousal. अगर एवरेज टास्क है तो मॉडरेट लेवल अराउजल की नीड होती है। अगर वेरी डिफिकल्ट टास्क है, very difficult task like this, यानी इस क्वेश्चन में जैसा बोला गया था very difficult task like this one require a moderately low level of arousal. अगर डेफी सॉरी अगर वेरी डिफिकल्ट टास्क है तो मॉडरेटली लो लेवल अराउजल की नीड होती है। अगर बहुत इजी टास्क है तो वहाँ पे हाई लेवल का अराउजल अच्छा रिजल्ट देता है। और इसके बाद यहाँ पर लिखा है कि very low and very high arousal levels are never optimal because we need some arousal to do well. मतलब कि बिल्कुल ना के बराबर अराउजल हो और उस टाइम पे कहा जाए कि तो अच्छा कर लें, या फिर बहुत ज़्यादा हाई अराउजल हो तब कहा जाए हम अच्छा रिस्पॉन्स करें, तो ऐसा नहीं होता है, because हमें एक बैलेंस्ड अराउजल की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर ये चीज़ें हैं। जैसे कभी-कभी देखा ना कि लोग बहुत ज़्यादा अराउज होते हैं, टू मच अराउजल होता है और उसकी वजह से कभी-कभी वो काम नहीं कर पाते हैं क्योंकि वो एजिटेट हो जाते हैं, उनके मस्तिष्क में हलचल होती है और जल्दबाजी के चक्कर में सब गड़बड़ कर देते हैं। तो यहाँ पर जो भी पॉइंट्स बताए हैं इनको आप याद रखिए, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं और इनसे संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
So next question that is about James Lange theory of emotion. इसमें कहा गया है कि James Lange theory of emotion states that, यानी जेम्स लैंज थ्योरी क्या है हमें ये बताना है। So just try to understand this. So this is the simple question. अगर जेम्स लैंज की थ्योरी के बारे में पता है तो इसको आंसर आसानी से दे सकते हैं। सो, इसका जो करेक्ट आंसर है that is the option B, emotional expression follows awareness of our physiological response to an arousing event. James Lange theory में ये माना गया था कि हम कोई इमोशन जब फील करते हैं तो उसके पहले हम अपने फिजियोलॉजिकल जो अराउजल है या जो फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स है उसको हम जब फील करते हैं या उसके बारे में जब अवेयर होते हैं तब हमें इमोशन फील होता है। जैसे मान लीजिए मैं कहूँ कि मैंने कोई भालू देखा, मतलब भालू देखा तो मैं भागा, ठीक है, भागा मतलब जब मैं भागा तो मेरी हार्ट बीट बढ़ी, और जब मैंने ये देखा कि मेरी फिजियोलॉजी में कुछ चेंज हो रहे हैं तब हम क्या करते हैं, डर महसूस करते हैं। तो इस तरह का जो एक्सप्लेनेशन है ये जेम्स लैंज थ्योरी में बताया गया था। तो यहाँ पर जो आंसर है that is option B, emotional expressions follow awareness of our physiological response, यानी हम इमोशंस को फील करते हैं कब, जब हम फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स को फील करते हैं, उसके बारे में अवेयर होते हैं। तो ये आपका जेम्स लैंज थ्योरी में बताया गया था। तो आंसर इसका बी है। और इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा और देख लीजिए, फिर से कुछ और चीज़ों को भी ऐड कर दिया है ताकि आप समझ जाएं। जेम्स लैंज थ्योरी जो है वो ये कहती है कि हमारी जो कॉन्शियस एक्सपीरियंस ऑफ इमोशन होते हैं ये आते हैं जब हमें अपने ऑटोनोमिक अराउजल के बारे में पता होता है, मतलब जब हमें अपने फिजियोलॉजिकल अराउजल के बारे में पता होता है। ओके, इसके बाद जो कैनन बार्ड थ्योरी है वो कहती है कि जो इवेंट्स होते हैं फीलिंग्स को ट्रिगर करने वाले, मतलब मान लीजिए किसी भालू को देखना, ठीक है, और इसके बाद जो हमारा फिजिकल रिएक्शन होता है, मतलब यहाँ पे हमने भालू को देखा नंबर एक, और हमने इसके बाद देखा हमारा जो फिजिकल रिएक्शन है, ये दोनों सेम टाइम पर होते हैं। तो ध्यान रखना है कि कैनन बार्ड थ्योरी कहती है कि stimulating events trigger feelings and physical reaction that occur at the same time, यानी हम जब जिस भी चीज़ को देखते हैं जो ट्रिगर करने वाली चीज़ होती है वो और हमारे इमोशन दोनों एक साथ ही होते हैं। यहाँ पर लिखा है seeing a snake might prompt both feeling of fear, मतलब डर होना सांप को देखकर यानी इमोशनल रिस्पॉन्स, और रेसिंग हार्ट बीट, और हमारी जो हार्ट बीट है वो बढ़ जाना, मतलब हमारा जो फिजिकल रिस्पॉन्स है, ये दोनों एक साथ ही होते हैं। तो यहाँ पे एक ट्रिक बता सकता हूँ कि आप इसे कैसे याद रख सकते हैं। देखिए कैनन बार्ड, आप जानते हो कैनन में सी है और बार्ड में बी है, और ए बी सी डी में आप देखते हो ना बी और सी एक साथ में आता है, यानी ए बी सी, तो बी और सी साथ में आता है, तो मतलब एक साथ में आता है। इसका मतलब जहाँ पे हमारा फिजिकल रिएक्शन और हमारा इमोशन दोनों एक साथ में आता हो वहाँ पे क्या है, कैनन बार्ड थ्योरी है। तो इस तरह से आप इसे याद रख लीजिए। अपोनेंट प्रोसेस थ्योरी है जिसको रिचर्ड सोलोमन ने दिया था। इनका मानना ये था कि जो हमारे इमोशंस होते हैं पेयर्ड होते हैं अपोजिट तरीके से। जैसे अगर हम हैप्पीनेस फील करेंगे तो हम सैडनेस फील करेंगे, हम फियर फील करेंगे तो हम रिलीफ फील करेंगे। So this is the simple कि रिचर्ड सोलोमन ने बताया था कि एक जो इमोशन आता है उसके अपोजिट भी दूसरा इमोशन होता है। ये अपोनेंट प्रोसेस थ्योरी है। इसके बाद सैचर सिंगर की थ्योरी है जिसे टू फैक्टर थ्योरी कहा जाता है। इसमें कहा जाता है कि हम डिटरमाइन करते हैं किसी इमोशन को अपने फिजियोलॉजिकल अराउजल से एंड then label करते हैं उस इमोशन को अपने कॉग्निटिव एक्सप्लेनेशन से। मतलब हमने जैसे मान लीजिए सांप, स्नेक देखा, स्नेक देखने के बाद हमारे बॉडी में कुछ चेंजेस हुए और उसके साथ हम क्या करते हैं, कॉग्निटिव एक्सप्लेन करते हैं कि यार ऐसा हो जाता है, सांप के काटने से लोग की डेथ हो जाती है, है ना। जब हम कॉग्निटिव एक्सप्लेन करते हैं उसके बाद हम क्या करते हैं, इमोशन को फील करते हैं। सो टू फैक्टर थ्योरी में बेसिकली क्या होता है कि हम कॉग्निटिव एक्सप्लेनेशन ऐड कर देते हैं किसमें, हमारे फिजियोलॉजिकल अराउजल में। ठीक है, तो इसे आप ऐसे याद रखिएगा। तो ये एक्स्ट्रा चीज़ें थी, इसको भी याद रखिएगा। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें कहा गया है the number one tennis player on last year's squad does not find her name on the list of students who made this year team. मतलब कोई जो बेटर प्लेयर रहा था तो इस बार उसने देखा कि मतलब जो नई टीम बनाई गई है उसमें उसका नाम ही नहीं है। इसके बाद कहा है कि which stage of Selye's general adaptation syndrome is the most likely experiencing. तो इसमें ये जो क्वेश्चन है ये हैंस सीले का जो जनरल एडेप्टेशन सिंड्रोम है उसको लेकर क्वेश्चन को क्रिएट किया गया है। तो बताना है कि वो जो टेनिस प्लेयर था, जो नंबर वन टेनिस प्लेयर था, जब उसने इस बार अपने देखा कि मतलब हमारी इस बार हमारा नाम ही नहीं है टीम में, तो वो किस तरह से किस स्टेज को फील करेगा पहले, ये हमें हैंस सीले के जी ए एस यानी जनरल एडेप्टेशन सिंड्रोम के बेस पर बताना है। आपके सामने ऑप्शन दिए हैं तो बताइए कि आंसर क्या हो सकता है। इसका जो आंसर है that is the option A alarm. Hans Selye ने जो जनरल एडेप्टेशन सिंड्रोम दिया था उसमें तीन स्टेज बताए थे। तीन स्टेज में कहा था कि कोई व्यक्ति जब स्ट्रेस को फील करता है तो वहाँ तीन चीज़ें होती हैं। तीन स्टेज होती हैं। नंबर वन होती है अलार्म, नंबर टू होता है रेसिस्टेंस एंड थर्ड होता है एग्जॉशन।
अलार्म का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ के बारे में हम अवेयर होते हैं, जैसे फाइट और फ्लाइट भी कहा जाता है। मतलब कि कुछ हमारे सामने डेंजरस है तो हम वो हमारे लिए अलार्मिंग कंडीशन है, वो कुछ भी हो सकता है। डेंजरस का मतलब केवल ये नहीं होता है कि जैसे मान लीजिए हमारे सामने कोई भालू या स्नेक या कोई जंगली जानवर आके हमारे बॉडी पे अटैक कर दे तभी डेंजर होता है। तो इस क्वेश्चन के बेस पे डेंजर तो ये भी है ना कि भाई वो नंबर वन प्लेयर है और उसके साथ ऐसा क्यों किया गया कि इस बार की लिस्ट में उसका नाम ही नहीं है, है ना। तो ये उसके लिए अलार्मिंग सिचुएशन है। दूसरी है रेसिस्टेंस, यानी अब वो जो अलार्मिंग सिचुएशन से जो डर स्ट्रेस उत्पन्न हुआ है उससे वो कब तक मतलब रेसिस्ट कर सकता है। और जब रेसिस्टेशन की भी स्टेज फिनिश हो जाती है तो आता है एग्जॉशन, मतलब इंसान थक जाता है, हार जाता है, ठीक है जो कुछ है ऐसे सोच लेता है। तो ये तीन स्टेज होती हैं जनरल एडेप्टेशन सिंड्रोम की, अलार्म, रेसिस्टेंस एंड एग्जॉशन। आप तीनों याद रखिए। हैंस सीली ने इसको दिया था और इसमें बताया जाता है कि जो जी ए एस है is a term that describe the physiological change the body automatically goes through when it respond to stress. मतलब जब हमारे सामने स्ट्रेस आता है तो तीन तरह से स्टेज क्रिएट होती हैं। अलार्म यानी हमने कुछ डेंजरस चीज़ देखी, मतलब हमारे लिए कुछ भी ऐसा जो सही नहीं है वो सामने आया। इसके बाद हमने कब तक उसको फेस किया और फेस करने की जब हमारी कैपेसिटी ख़त्म हो जाती है तो हम एग्जॉस्ट हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल दूं कि कोई पर्सन यहाँ पे रास्ते में जा रहा था, उसके सामने पीछे कोई जंगली जानवर आ गया। जब जंगली जानवर आ गया तो मतलब उसने अलार्म कंडीशन में देखा और अपने आप को बचाना शुरू किया। तो बचाने का मतलब है वो वहाँ से भागा, दौड़ा और जब तक उसके पास कैपेसिटी तब तक वो अपने आप को बचाए रखा, नहीं रेसिस्ट किए रहा, दौड़ता रहा और लास्ट में जब उसको थक गया, उसका जो एनर्जी लेवल था वो कम हो गया, तो क्या एग्जॉस्ट हो गया। उसके बाद फिर क्या होगा, वो हार जाएगा, मतलब हो सकता है कि जानवर उस पर अटैक कर दे, ठीक है। तो इस तरह से ये तीन स्टेज होते हैं, आप इसको ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है that is which of the following most accurately reflect our current understanding of basic facial expression. Basic facial expression के बारे में हमारी जो करंट अंडरस्टैंडिंग है वो क्या है, ये बताना है। तो आ, आपको पता है कि जो basically six facial expression Paul Ekman के द्वारा दिए गए थे, उसको लेके हमारी अंडरस्टैंडिंग क्या है ये बताना है। तो आपको पता है कि जो फेशियल एक्सप्रेशन होते हैं बेसिकली वो यूनिवर्सल होते हैं। तो उसके बेस पे ये क्वेश्चन है, आप चारों ऑप्शन को पढ़ लीजिए और सोचिए कि आंसर क्या हो सकता है। देखिए जब भी हम क्वेश्चन में सही आंसर फाइंड करना चाहें तो दो चीज़ें हैं, या तो हमें पहले से सीधा सीधा पता हो या फिर पता ना हो तो फिर अगर हम जो ऑप्शन है उसके बेस में ऑप्शन को निगलेक्ट करें। तो आप ये ट्राई कर सकते हैं। बेसिकली मैं आपको बताऊं इसका जो करेक्ट आंसर है that is the option C. Option C ये है।
जो बेसिकली सिक्स फेशियल एक्सप्रेशंस हैं that is universal common but highly variable in how they are displayed. बस इसमें फ़र्क होता है कि वो कैसे डिस्प्ले होंगे बिकॉज कल्चरल इफेक्ट होता है। So option C is correct. Now the next question that is selection of moderately challenging task characterize the behaviour of people who have. ये इसमें पूछा गया है selection of moderately challenging task characterized the behaviour of people who have. कोई पर्सन है जो कि मॉडरेटली चैलेंजिंग टास्क को सिलेक्ट करता है, वो किस तरह के लोगों का करेक्टर है? तो यहाँ पर ऑप्शन में बताया गया है fear of failing, high need for achievement, fear of success, low need for achievement. So keep in mind that people who have high need for achievement वो क्या करते हैं, वो ऐसे टास्क को सिलेक्ट करते हैं जो मॉडरेट होता है। क्यों? क्योंकि उनको फियर होता है कि हम कहीं आ, अपनी जो अपना जो काम है उसमें कहीं असफल ना हो जाएं। सो वो क्या करते हैं, मॉडरेटली चैलेंजिंग टास्क को सिलेक्ट करते हैं सो that उसमें वो सफल हो सकें। So this option B is correct, high need for achievement. So now the next and last question is that what was one major criticism of the James Lange theory on emotion? James Lange theory जो थी इमोशन के बारे में, उसका एक क्रिटिसिज्म क्या था ये हमें बताना है। जेम्स लैंज का मानना था कि हमारे जो फिजियोलॉजिकल अराउजल होते हैं that determine our emotion, but बहुत सारे इमोशंस ऐसे होते हैं जिनके लिए डिफरेंट फिजियोलॉजिकल अराउजल की नीड नहीं होती है। So option C is correct that different emotions are not necessarily associated with different pattern of physiological responses. So ये क्रिटिसिज्म है जेम्स लैंज थ्योरी के बारे में। सो आप इसे ध्यान रखिए। So thanks for watching this video. आप मेरे साथ जुड़े रहें कुछ ऐसे ही और भी नई चीज़ों को सीखने के लिए।